आतंकी मसूद अजहर के संगिठन जैश मुहंबन ने धमकी भर आउडियो चारी किया जिसमों उसने रामवंदिर पर हमले का जिक्र किया है आउडियो में जैश का लीडर धमकी दे रहा है कि रामवंदिर को तोड कर वहां बाबरी मस्जिद बनाने के लिए आतंकी भेजे जा अलड के बाद रामवंदिर के सुरक्षय बढ़ा दी गई है सुरक्षय जिनसे उन्हें आउडियो की जाच शुरू करती है आयोध्य हमें श्री राम के जैकारे से पाकिस्तान के कान पट रहे हैं और जैश का सरगना मसूद अजर परिशान है जम्मू में लगातार हो रहे हमलों के बाद आतंकीयों के नजर श्री राम जन भूमी आयोध्या पर है और इस वक्त जो सबसे बड़ा मस्ज़ा है वो है बाबरी मस्जिद को वापस लाना नौ जून को रियासी में श्रद्धालों के बस पर हमले के पांच दिन बाद जैश्य मुहम्मद ने अयोध्या पर हमले की धमकी दी है राम मंदिर के बनने के बाद आतंकियों में किस कदर बौखला हट है वो कट्टर पंथियों की जीखती आवाद से साफ पता चलता है तरीका उस वक्त बता दिया था जब कुरान नाजिल हो रहा था कि मस्जिद की जगा अगर मंदर बन जाए अठासी सेकंड का ये धमकी वाला आडियो जैशे मुहम्मद के किसी लीडर का बताया जा रहा है जो एक जलसे में राम मंदिर पर हमले की गीदर भव की दे रहा है नियोज एटीन इंडिया इस वीडियो की पुश्टी नहीं करता इस आडियो के एक एक शब्द नफरत से भरे हैं और ये किसी जलसे में उकसाने वाली तक्रीरे हैं बताया जा रहा है कि ये पाकिस्तान में जैश की तरफ से भारत में नए आतंकी हमले का टार्गेट फिक्स करने की तैयारी है आतंकी संगठा ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें राम मंदर की फोटो लगाई गई है उर्दू और हिंदी में जारी इस वीडियो में इस आतंकवादी संगठन का लीडर चेतावनी दे रहा है कि बहुत जल्द आयोध्या में राम मंदर पर हमला करने कुछ आतंकी आएंगे वीडियो में कहा गया है कि उनके तीन साथियों ने आयोध्या में बलिदान भी दिया है इसके लिए जो पोस्टर जारी किया गया है उसमें राम मंदर की फोटो के ओपर उर्दू में लिखा हुआ है कि राम मंदर तोड़ देंगे वहें सातंकी हमले की जानकारी मिलने के बाद पुलिस प्रेशासन अलर्ट हो गया है मंदर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है सूत्रों के मताबिक भारती ए खुफिया एजेंसियों ने इस पर अलर्ट भी जारी किया है सूत्रों के मताबिक साल 2001 में भी पाकिस्तान ने तीन आत्मगाती आतंकियों को आयोध्या भेजा था लेकिन इन्पुट के आधार पर उने पहले ही मार गिराया गया इसलिए आयोध्या हमेशा से आतंकियों के निशाने पर रही है यही कारण है कि केंद्र सरकार अब अयोध्या में आतंकिवाद विरोधी नैशनल सेक्योर्टी गार्ड के हब को स्थापित करना चाहती है पुलिस ने सट्टे बाजी की बड़ी गैंक का परदपाश किया और इस दोरान सटोरियों के घर से इतने रुपे बरामद हुए कि नोटों का पहाड लग गिया इतने रुपे मिले कि गिनने के लिए मशीन मंगानी पड़ी कैसे चल रहा था सट्टे बाजी का ये खेल आई चाहते हैं नोटों का ये पहाड जिसने भी देखा दंग रह गया सट्टे बाजी की काली कमाई है नोटों की इतनी गड़ियां के पुलिस को गिनने के लिए मशीन मंगमानी पड़ी 15 करोड रुपए है ये भुजैन पुलिस में 60 बाजी पर बड़ी कारवाई करते हुए नोट जब किये है पुलिस ने कृष्णा विहार के पास 19 ड्रीम कॉलोनी और मुसद्दी पुरा इलाके में बिल्डर प्यूश चोपडा के खर छापे की कारवाई कर करोणों कैश के साथ ही चांदी के सिलियां, यूरो, पाउंड, यूएस डॉलर, हंगरी यूरो, पॉलिश मुत्रा, नेपाली रुपए भी परामत किये बुलिस ने इस वाबले में नौ लोगों को गिराफ़तार किया है करन्सी का भी असेस्मेट कराए आधार है, इसमें गो ही है, टॉलर्स मि न है, पाउंड भी है, अंगरी की करन्सी मि न है, अलगला साथ देशों की करन्सी में जिसका भी असेस्मेंट जो गालु एचे रहे हैं और ये लोग पंजाब और निबाएडा निबच के रहने वाले इसके संपर्प्रायत और इहां पर इसके घर में आपने रासे किते हैं। पुलिस को सूचना मिली थी कि ट्रीम्स कॉलनी के एक मकान में बिल्डर प्यूज चोपड़ा अंतरराश्री इस्तर पर सक्का खिला रहा है। उसके साथ पंजाब, राजस्थान और मत्यप्रदेश के लोग भी हैं। सूचना मिलते ही पुलिस ने घर पर दबिश दी, यहां T20 वर्ल्ड कप में खेले जा रहे, बांगलादेश नीदरलेंड मैच पर सक्का लगाया जा रहा था। पुलिस ने मौके से 41 मोबाइल फोन, 11 लेटव, राश्री, अंतरराश्री सिम समेथ का यूपकरन जब किये। गिरपतार आरूपियों में से एक राजस्थान, चार पंजाब और चार नीमच के रहने वाले हैं। अलाके मौके आरूपी पियूज चोपडा फरार हो गया। पुलिस का कहना है कि सभी आरूपियों को कोट में पेश कर रिमांड ली जाएगी। आरूपियों के आप राधिक रिकॉर्ड भी खंगाले जा रहे हैं। बताये जा रहा है कि प्यूज चोपडा घर से ही सटा संचालित करता था। इसमें मुनाप़ा होने पर उसमें अपनी टीम भी बना जी जा रहे हैं। बड़ी बादरा में कैश और मेटल भी प्रेशिस मेटल भी रिकवर किये गए हैं जो अनापंड़ेट फॉर्म उसके लिए जो है आईटी और इजन्सीज को भी सुचना दी जा रहे हैं ताकि बोड़ी अपने अस्तब्र बिलफ़ाई का इस ये ताकर सब्सक्राइब कर सके बताया जा रहा है कि एक बार में पचास अजार से ठाई लाक रुपए तक का धंदा होता था धंदा कितना करना है ये सब प्यूश ही बताता था एक मैच में करोणों रुपए के हार जीत की बाजी लगाई जाती थी पुलिस ने प्यूश के घर से पास्टोर्ट, डेबिट कार्ट, सटे का हिसाब किताब जब किया है पुलिस का कहना है कि प्यूश परिवार के साथ लातविया देश भागने की फिराग मे था पुलिस ने उसकी गिरफतारी के लिए लोकाउट नोटिस जारी किया है